दोस्तों नेटफ्लिक्स पर एक Bollywood की film रिलीज़ हुई है। अरे स्किप मत कर दीजिए, पहले सुन लीजिए। Darlings करके alia bhatt, shefali shah, vijay raj स्टारिंग ये film है। दो घंटा पंद्रह मिनट film का एग्जैक्ट रन टाइम है। film को लेकर मैं बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं था और अधिकतर ये जो वीडियो देख रहे होंगे वो सब भी नहीं होंगे एक्साइटेड, क्योंकि Bollywood का तो हालत ही ऐसा चल रहा है, थिएटर में film चल नहीं रही है, ऑनलाइन एक रास्ता है जहाँ बेइज्जती कम होती है। और ये film, हालांकि film को आप देखते हैं तो film देखकर लगता भी है कि हाँ ये ओटीटी के लायक ही थी film. अब हमेशा की तरह वन वर्ड मैं आपको बताऊंगा कि ये film आप देखनी चाहिए भी नहीं। तो ये film टाइम पास ही एंटरटेनिंग मूवी है, डेफिनेटली आप film को एक बार तो देख सकते हैं। ये ऐसी मूवी है जो आप देखें, मज़े करें और film को भूल जाएं। सब film में याद रखने लायक कुछ भी नहीं है। film की अगर पॉजिटिव की मैं बात करूँ तो सारे एक्टर्स की एक्टिंग, alia bhatt, shefali shah, vijay raj, सभी की एक्टिंग बहुत ज़्यादा अच्छी है स्टोरी के हिसाब से। अ, कहानी की मैं बात करूँ तो कहानी कोई ऐसा ज़्यादा अच्छी नहीं है, मुझे कहानी इतनी ज़्यादा सेटिस्फाइड नहीं लगी और कहानी में मुझे ऐसा कुछ लगा भी नहीं कि film क्यों बनाई गई है, इस टाइप से मेरे अंदर फीलिंग थी। बाकी एक्टिंग और जो कॉमिक ह्यूमर डाला गया था इस, इस बीच में, वो ह्यूमर काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। इस बीच में सारे एक्टर्स की ज़बरदस्त एक्टिंग, shefali shah की एक्टिंग मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगी इस film में। कॉमिक टाइमिंग में हो या फिर एक्सप्रेशन के मौके पर हो, सीरियस सिचुएशन में भी उनकी एक्सप्रेशन इतनी ज़बरदस्त है ना कि मैं स्माइल आ रही थी बार बार चेहरे में उन्हें देखकर। alia bhatt भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी एक्टिंग की उन्होंने। vijay raj को देखकर तो मुझे लिटरली गुस्सा आ रहा था और यही एक एक्टर की सबसे बड़ी जीत होती है मेरे हिसाब से तो। तो ओवरऑल एक्टिंग के नाम पे बहुत ज़्यादा अच्छी है film. कहानी पे थोड़ा मात खा जाती है लेकिन ठीक है, ओटीटी पे आइए, टाइम पास करने के लिए आप film को देख सकते हैं। तो ये कुछ पॉजिटिव बातें होंगी। नेगेटिव की अगर मैं बात करूँ तो हाँ, नेगेटिव से मैंने कहा कि कहानी कोई ऐसा ज़्यादा सरप्राइजिंग से भरी हुई नहीं थी, सिंपल सी कहानी है, डिसेंट सी, जो आपने पहले भी ओल्ड कूल Bollywood movies में देख रखी होगी, है ना, कहीं ना कहीं देखी होगी या फिर अपने आसपास के मोहल्ले में ही देखी होगी। कहानी बिल्कुल वैसी ही है। ठीक है, ज़्यादा नेगेटिव मैं किसी चीज़ को रखूँगा नहीं यहाँ पर, है ना। बाकी हाँ, एक चीज़ को और नेगेटिव में गिन सकते हैं हम लोग कि आपको इसका जो सब्जेक्ट है ना वो थोड़ा ओल्ड लग सकता है। यहाँ पे एक इस film का एक मैं नेगेटिव बात बोल सकता हूँ, क्योंकि मुझे भी देखते वक्त लगा रहा था यार कि ठीक है, मज़ा तो आ रहा है, ह्यूमर तो है, लेकिन स्टोरी में स्टोरी से कनेक्ट नहीं कर पा रहा था मैं, मेरे अंदर मेरे माइंड में ऐसा सब कुछ चल रहा था। बाकी ठीक है, फैमिली के साथ की अगर मैं बात करूँ तो फैमिली के साथ आप देख सकते हैं, एक किसिंग सीन है, लेकिन वो भी थोड़ा आपको you know uncomfortable कर सकता है, क्योंकि नहीं स्पॉइलर हो जाएगा। हाँ, तो बस एक किसिंग सीन है, बाकी आपकी मर्जी आपको देखना है कि नहीं फैमिली के साथ। तो टाइम पास मूवी है, देखो, मज़े करो और भूल जाओ। तो बस यही था मेरा एक रिव्यू Darlings film के लिए, जो मुझे ठीक ठाक सी लगी टाइम पास के लिए। उम्मीद तो बिल्कुल नहीं थी और जीरो एक्सपेक्टेशन के साथ film देखी, ठीक ठाक थी तो मुझे मज़ा आया, वर्थ it कह सकता हूँ मैं film को एक बार तो कम से कम। तो बस यही था रिव्यू। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बाय।